इस्टार्ट अयुद्धा में मंदीर निर्मान के लिए ट्रस्ट की घोषना न केवल स्वागत योग है बलकी एक तरह से सवक्त भी है सर्वुच नियाले के आदेश और निर्देशित परक्रिया के तहत मंदीर निर्मान की दिशा में कदम दर कदम सांती पुर्वक बढ़ने का अपना विशेश महत्व है बूधवार को प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा संसत में की गई स्रीराम जनभुमी तिर्थ छेत्र ट्रस्ट की गोसना का सभी को इंतिजार था इस फैसले को लोग भले ही दिल्ली के विधान सभा चुनाओ से जोड़कर देखेंगे लेकिन वास्तव में यह गोसना नयाले के दिशा निर्देश के तहट ही हो रही है 9.9.2019 को सरवच नयाले ने अयुध्या मामले में अपना अंतिम फैसला सुनाया था फैसले के तहट तीन महीने में केंद्र सरकार को मंदित निर्मान के लिए ट्रस्ट की अस्थापना करनी थी चुकी मियाद पूरी होने जा रही है इसलिए परधान मंत्री की ताजा घोसना के वैधानिक महत्व को समझा जा सकता है ट्रस्ट का गठन जरूरी है ताकि उसके अधिन मंदीर का निर्मान शुरू हो ट्रस्ट गठन से मंदीर निर्मान की राजनिती पर भी लगाम लगेगी यह अच्छी बात है कि उचतम नयाले के हैसले के बाद लगतात सदभाव बना रहा है और आगे भी सरकार को सुनिशित रखना होगा कि अनुचित लाव कोई न ले सके बूदवार को संसद में परधान मंतरी ने भी सब को साथ लेकर चलने के अपने संकल्प को जिस तरह से दोहराया है उन्हें उसी धारा में आगे का सफर तै करना चाहिए नौ नौमबर के फैसले के बाद परधान मंतरी ने कहा था कि यह किसी की जीत या हार नहीं है इसी भावना के अनुरूप मंदीर निर्मान होना चाहिए देश इतिहास लिख रहा है जो यह सुनिशित करना चाहिए कि निर्मान की बुनियाद में किसी तरह की राजनिती वैमनस और संपरदाइकता का लेश मात्र भी न हो परधान मंत्री की घोसना के साथ ही यह भी अस्पस्ट हो गया है कि 15 सदस्ये ट्रस्ट में एक दलित सदस्ट भी होगा वाकई ट्रस्ट में हर समुदाए और जाती के ऐसे विशसग्यों वा संतों को चुना जाना चाहिए जिनकी इमंदारी वा राम भाव के परति निष्ठा प्रस्णों से परेहो साथ ही यह भी देखना चाहिए कि ट्रस्ट में किसी खास समुध अखाड़े या मठ या संपरदाय का वर्चस न रहे मंदिर वही लोग बनाए जो हिर्दय में राम भाव रखते हैं स्री राम जन्म भूमी तिर्थ छेत्र को एक ऐसा अन्य छेत्र भी घोशित करना चाहिए ताकि राम के दरवार से किसी जाती धर्म संपरदाय का कोई भी विक्ति बिना परसाद न लोटे सरकार को कम और ट्रस्ट को जाइदा सचेत रहना होगा कि राजनिती की कोई गुंजाइस न रहे भारत में लिया गया यह हैसला इतना बड़ा है कि पूरी दुनिया भारत की ओर देख रही है दुनिया यह देखना चाहती है कि जिस राम के लिए लंबा संघर्श चला उस राम को यहां के लोग वस्तुता कितना मानते हैं अतह जितने प्रेम से मंदीर निर्मान हो उतने ही लगाव से मस्जिद बनाई जाए जिस सदभाव की उमीद मंदिर ट्रस्ट से रहेगी वही भाव लोग उस वफ बोर्ड में भी देखना चाहेंगे जिसे अयुध्या में भब मस्जिद का निर्मान करना है स्वयम प्रधान मंत्री द्वारा ट्रस्ट की घोसना भी एक अच्छा संकेत है कि वह अपने अस्तर पर इस मामले को सीधे देख रहे है भारत इस समय ऐसे दोर में है जब हम रती भर भी संपरदाई गलती कर नहीं सकते